हेलो दोस्तों, क्या हालचाल? मेरा नाम है विकास और स्वागत है आप सबका हमारे वीकली tech news के एक और एपिसोड में। काफी सारी खबरें हैं, अगर कुछ मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना और इस वीडियो के बाद आप भी अपडेटेड हो जाओगे कि टेक इंडस्ट्री में आखिर चल क्या कुछ रहा है। तो वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब भी कर लेना और फटाफट से आज की खबरें शुरू करते हैं। पहली जो खबर है वो काफी ज्यादा सैड है। हमारी इंडिया की जो सिंगर थी श्रीमती लता मंगेशकर जी, आज उनका देहांत हो गया, तो उनको बहुत बहुत श्रद्धांजलि हमारी तरफ से और आप लोग भी प्रे करना कि उनकी आत्मा को शांति मिले। और अब बढ़ते हैं हमारी आज की जो भी मेन खबरें हैं उनकी तरफ। ओके, अब tech news की तरफ बढ़ते हैं। तो पहली खबर आ रही है वो आ रही है गूगल की तरफ से और व्हाट्सएप भी इसमें इंक्लूड है, क्योंकि आप लोगों को पता होगा आपके व्हाट्सएप का जो भी बैकअप होता है, डेली बैकअप आपके चैट के, आपके इमेजेस के, वो आपके गूगल ड्राइव पे सेव होते हैं। और इसका जो साइज था वो अभी तक अनलिमिटेड था। आपके व्हाट्सएप में कितना भी बैकअप का डेटा बन जाए वो अनलिमिटेडली स्टोर होता था गूगल ड्राइव पे। बट अब जो आपको फ्री में पंद्रह जीबी मिलता है उसमें ही इसको काउंट किया जाएगा, तो आपके व्हाट्सएप का डेटा जो भी होगा बैकअप वाला वो आपके गूगल ड्राइव में भी योगदान देगा उसको भरने में। अब तक अनलिमिटेड था बट अब लिमिटेड होने वाला है। और अगर आपके पास में पंद्रह जीबी से ऊपर आप लोगों ने खरीदा हुआ है तो उसके अंदर भी जाहिर सी बात है ये इंक्लूड रहने वाला है। तो हाँ, अब ये चीज अनलिमिटेड नहीं रहेगी। और जो अगली खबर आ रही है वो आपको हैरान कर देगी, क्योंकि चाइना की तरफ से आ रही है और चाइना वाले हमेशा हैरानी भरी चीजें करते रहते हैं। यहां पे चाइना के एक आदमी ने दो करोड़ सत्तर लाख एमएएच का Power Bank बना दिया। समझ लो कितना बड़ा नंबर है। और इसके अंदर आपको 60 पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं जो पावर डिलीवर करेंगे 220 वोल्ट तक की। और इसकी मदद से आप अपना रेफ्रिजरेटर, अपनी वॉशिंग मशीन, इनको साइमल्टेनियसली चला सकते हो। इसके अलावा और भी अप्लायंसेज होंगे आपके घर के, भाई सब कुछ चला लो। आप अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स तक इससे चार्ज कर सकते हो, अपने लैपटॉप भी चार्ज कर सकते हो, इवन अपने मोबाइल भी चार्ज कर सकते हो, और यहां तक कि अपने लैपटॉप वगैरह, मतलब जो भी आपके छोटे बड़े गैजेट है ना, हर चीज के लिए पावर डिलीवरी का ऑप्शन यहां पे दिया गया है। आप छोटे से लेकर बड़ी तक चीजों को चला सकते हो, इवन चार्ज भी कर सकते हो। तो काफी हैरान कर देने वाली चीज है। और भी सारी चीजें आप लोगों को देखने मिलेंगी, क्योंकि चाइना वाले हमेशा ऐसा कुछ करते रहते हैं। ये चाइना की बात तो गई, अब आ जाते हैं इंडिया पे। तो इंडिया का यूनियन बजट जो कि जो साल 2022 से 2023 तक होने वाला है, अप्रैल से मार्च के महीने तक, उसको अनाउंस कर दिया गया। और उसके अंदर आपको कुछ ऐसी चीजें देखने को मिलती है जो शायद नहीं देखने को मिलनी चाहिए थी, बट स्टिल है, बता देता हूं आपको। सबसे पहले तो अगर आप कोई भी डिजिटल एसेट यानी कि क्रिप्टो करेंसी या फिर आप सिंपल भाषा में कहो तो बिटकॉइन अगर ओन करते हो और उससे आप अगर कोई प्रॉफिट कमा रहे हो तो उस प्रॉफिट का आपको thirty percent as tax government को देना होगा, बचा कुछ आपका है। तो यहां पे सबसे ज्यादा टैक्स अभी तक जो मैंने किसी भी चीज में देखा है, ओवरऑल टैक्स स्लैब की मैं बात कर रहा हूं, थर्टी परसेंट सबसे ज्यादा है। तो भाई मेरे ख्याल से तो अब या तो दो ही चीजें होनी है, या तो लोगों में कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि ठीक है सत्तर परसेंट तो बच ही रहा है, ज्यादा से ज्यादा करो, या लोग इसको छोड़ देंगे कि तीस परसेंट ज्यादा क्यों ही करना।
और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप उस डिजिटल एसेट को अपने किसी दोस्त को ट्रांसफर करते हो, इवन उसको गिफ्ट भी करते हो, तो उसकी जो वैल्यू होगी उसके ऊपर भी आपको 30% का टैक्स देना होगा। एग्जाम्पल के लिए आप एक लाख रुपए भेज रहे हो तो तीस हजार तो टैक्स में ही चले जाएंगे। सोचो कितना बड़ा अमाउंट होता है। जितने छोटे नंबर पे जाओगे तब आपको रियलाइज नहीं होगा, बट जैसे ही बड़े नंबर पे आप लोग जाओगे आपको बहुत ज्यादा ये चीजें लगने वाली हैं। और ये वाकई में ज्यादा है भाई। और पिछले हफ्ते की tech news में मैंने आप लोगों को बताया था कि Jio Phone 5G जो कि आने वाला है, क्योंकि इस साल लगभग लगभग 5G confirm है। पिछले साल तक जब हम लोग बोलते थे कि 5G फोन मत लेना, इस साल खुद चिल्ला चिल्ला के बोलेंगे कि 5G फोन ही लेना, क्योंकि 5G आने वाला है। अब जियो वालों का भी एक 5G फोन आने वाला है और इस फोन के स्पेक्स मैंने पिछले वीडियो में ऑलरेडी बता दिए थे, जो कि बहुत ज्यादा खास नहीं है, बट फिर भी आपको बता दूं पांच हजार mAh की बैटरी, लगभग साढ़े पांच इंच की स्क्रीन देखने मिलेगी, स्नैपड्रैगन 480 प्रोसेसर होगा और इसके अलावा छोटी मोटी जो भी चीज होती है वो सभी देखने मिलेंगी। और इस फोन की जो कीमत है वो लगभग दस हजार रुपए के नीचे हो सकती है। वैसे ये सिर्फ एक अंदाजा है, कुछ वेबसाइट 10 बोलती है, कुछ 11 बोलती है, कुछ 12 बोलती है, तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि हाँ इसी के आसपास इसका प्राइस रह सकता है। और देखने वाली बात होगी हिट होगा या फुस होगा, जैसे कि इनका जियो का अभी जो फोन आया था ना, जियो फोन नेक्स्ट, वो तो फुस ही हुआ था, लोगों को बस लग रहा है कि जियो का, लेकिन इतना ज्यादा कुछ खास था नहीं। तो हो सकता है इस बार पूरा गेम पलट जाए, क्योंकि जियो ने बहुत अच्छी चीजें की हैं। एक प्रोडक्ट के ऊपर पूरे जियो को बेकार बताना बेवकूफी ही होगी। अब अगली खबर आती है हमारे प्यारे YouTube के बारे में। अब YouTube ने अपने इंटरफेस को चेंज कर दिया। अब अगर आप ये वीडियो YouTube के ऐप पे देख रहे हो और आपने इसको अपडेट कर लिया है, नहीं करा तो सबसे पहले कर लो। करने के बाद में अगर छोटे स्क्रीन पे देख रहे हो तो इस वीडियो को फुल स्क्रीन पे कर लो। अब देखो इधर आपको दिख रहे होंगे लेफ्ट साइड में क्या दिख रहे होंगे, यहां दिख रहे होंगे आपको कुछ बटन जहां से आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, इवन डिसलाइक कर सकते हो, इसके बाद में शेयर भी कर सकते हो, सेव फॉर लेटर करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। और राइट साइड में अगर आप लोग इधर देख रहे होगे, मतलब यहां पे अगर आप लोगों को दिख रहा है तो यहां आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा जिसमें आप वीडियो के जो मोर वीडियोस का ऑप्शन आता था वो प्ले कर सकते हो अपने स्क्रीन पर रहते हुए ही। तो काफी अच्छा मुझे ये बदलाव लगा है, काफी अच्छे चेंजेस यहां पे लगे हैं और YouTube ऐसी चीजें हमेशा करता रहता है। वेल, मुझे पसंद है, आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में बताना मत भूलना। सबसे पहले मुझे आप लोग ये बताओ कि आपका फेवरेट ओटीटी प्लेटफॉर्म कौन सा है। मेरा फेवरेट डिज्नी प्लस हॉटस्टार। क्यों? एक तो सबसे ज्यादा सस्ता है, दूसरा इसके अंदर आपको जितनी वैरायटीज देखने को मिलती हैं उतनी कहीं नहीं देखने को मिलती। हाँ, कुछ लोग नेटफ्लिक्स कह सकते हैं, I know वो भी अच्छा है, बट स्टिल महंगा भी तो है। बट अब एक और कंपनी है जो बहुत ज्यादा नामी है और वो ओटीटी में एंट्री मारने वाली है। मैं बात कर रहा हूं टी सीरीज की। तो टी सीरीज के बारे में जिन लोगों को पता है, वैसे सभी को पता होगा, मैं गलत ही सवाल कर रहा हूं, तो टी सीरीज भी इस फील्ड में उतरने वाला है और जल्दी ही हमारे सामने अपना ओटीटी प्लेटफॉर्म पेश कर सकता है। और देखने वाली बातें ये रहेंगी, शुरू में जब ये आएगा तो क्या ये फ्री रहेगा, सस्ते रेटों पर मिलेगा या फिर शुरू से पैसा लेंगे, और अगर फ्री मिला बाय गॉड मजा आने वाला है। और अगली खबर आ रही है फेसबुक या फिर मेटा के बारे में। तो इनकी जो वैल्यूएशन है, इनके शेयर प्राइस की मैं बात कर रहा हूं, वो 25% से गिर गई है। रीजन इसका एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन जो अंदाजा लगाया जा रहा है वो इसके सीईओ ने खुद बताया है, जो कि मार्क जकरबर्ग हैं। उनका कहना है कि फेसबुक पहली बार जिंदगी में, जब से बना है ना तब से पहली बार यूजर्स खो रहा है। मतलब फेसबुक के यूजर कम होते जा रहे हैं धीरे धीरे। और कितने यूजर कम हो रहे हैं पर डे के हिसाब से बताऊं तो लगभग 10 लाख यूजर एक दिन में फेसबुक को छोड़ करके जा रहे हैं, जो कि बहुत ज्यादा नुकसान है। 10 लाख लोग अगर किसी से जुड़ जाते हैं ना तो बहुत बड़ा फील होता है। यहां 10 लाख डेली के जा रहे हैं, तो सोचो कितना ज्यादा नुकसान है। और इसी के चलते फेसबुक का शेयर भी नीचे आ गया। आपको खरीदना खरीद सकते हो, लगभग अट्ठारह हजार रुपए पे चल रहा है, बस खरीद सकते हो। मैं कोई सलाह नहीं दे रहा हूं, आपका अपना रिस्क है। और मेटा की तरफ से ही अगली खबर आ रही है इंस्टाग्राम को लेकर के। इंस्टाग्राम के रील्स I know बहुत कमाल की चीज है, हर कैटेगरी में आपको रील्स देखने मिलती है, बहुत एंटरटेन भी करती है। और अब तो इनका जो टाइम है वो पहले मेरे ख्याल से कुछ कम हुआ करता था, अब आपको एक मिनट तक की रील मिलती है। बट खबर आ रही है आने वाले दिनों में इंस्टाग्राम अपने रील का जो साइज होता है, मतलब टाइम की जो लिमिट होती है, उसको और भी बढ़ा सकता है, जो कि आपको डेढ़ मिनट यानी कि नब्बे सेकंड्स का देखने को मिलेगा। तो हाँ, आप लोग इसको और भी अच्छे से एंजॉय कर पाओगे, ज्यादा इंफॉर्मेशन आप लोग वहां पे दे पाओगे अगर आप एक क्रिएटर हो, और अगर आप इंफॉर्मेशन लेते हो तो आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन मिल पाएगी। वैसे आप मुझे भी फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, हैंडल्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, वहां भी आपको काफी सारी रील्स देखने को मिलती हैं, तो आ जाओ वहां भी मजे करेंगे। तो इंडिया में भी फाइनली शाओमी ने अपना लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि है MIUI 13 इसको लॉन्च कर दिया है। सीधे सीधे बताऊं तो इसके अंदर आपको विजुअल चेंजेस बहुत ज्यादा देखने मिलते हैं, वैसे कोई खास मेजर अपग्रेड इसके अंदर आपको देखने नहीं मिलता, बट स्टिल जो भी फीचर है वो मुझे काफी पसंद आए, और हो सकता है इसके ऊपर आपको एक डिटेल वीडियो भी जल्दी देखने को मिल जाए। तो वीडियो जब आएगा तब की तब देखेंगे। फिलहाल बात कर लेते हैं अपडेट कब मिलेगा, किस किस को मिलेगा। तो इसके लॉन्च इवेंट में 10 ऐसे फोन थे जिनका नाम दिया गया था कि इनमें अपडेट आने वाला है। सिंपल सा आपको बताऊं तो मी 11 सीरीज के फोन्स के अंदर आने वाला है और Redmi Note 10 सीरीज के अंदर आने वाला है। Redmi 11 सीरीज का नाम नहीं लिया तो मुझे लग रहा है 11 सीरीज होगी उसमें आपको आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा, और जब कोई चीज आपको फोन में ही मिलेगी तो अपडेट का क्या ही मतलब रह गया, तो ये भी पॉसिबल है। और इसके अलावा स्क्रीन पर आप लोग वो 10 डिवाइस देख सकते हो जिनमें आपका अपडेट आने वाला है। तो अगर आपका डिवाइस इनमें से है तो हिप हिप हुर्रे कमेंट में टाइप कर दो और बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। यार रिकॉर्ड्स के बारे में ना डिस्कस करने में अलग ही मजा आता है, मुझे तो आता है, शायद आप लोगों को सुनने में भी आता हो। तो अब एक और नई चीज आई है हमारे सामने, एप्पल नंबर 1 कंपनी बन गया इंडिया में। आप सोचोगे व्हाट, ये कब हुआ, सैमसंग शाओमी कहां गए? तो भाई सब रेवेन्यू की मैं बात कर रहा हूं, पैसा इतना लेते हैं ना वो लोग, तो पैसे के मामले में नंबर 1 कंपनी बन चुके हैं। ओवरऑल अगर इनकी बात करें तो 3 ट्रिलियन डॉलर की पहली कंपनी है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कई बार। तो इनके पास बहुत पैसा है। कल मैं गूगल पे देख रहा था, मेरा कैलकुलेटर शर्मा गया। और एयरटेल एक्सट्रीम यूजर्स के लिए एक अच्छी खबर लेकर के आया हूं। इन्होंने अपने कुछ नए प्लान्स इंट्रोड्यूस किए हैं जिसमें आपको एक एड ऑन पैक भी देखने मिलता है। एक सौ उनचास रुपए का होने वाला है एक महीने के लिए। ऊपर आप जाओगे लगभग ग्यारह सौ हजार रुपए के आसपास पड़ता है पूरे साल के लिए। तो इसके अंदर आपको 12 ओटीटी ऐप्स का सब्सक्रिप्शन देखने मिलेगा। बट इतने खुश मत होना, Prime Video, Netflix, Disney Plus नहीं मिलने वाला, सिर्फ आपको सोनी लिव देखने को मिलेगा, इरोस नाउ देखने को मिलेगा, इसके अलावा कुछ और भी अजीब अजीब से देखने को मिलेंगे। तो खबर थी तो इसलिए आप लोगों को बता दी, हो सकता है कुछ लोग इनको बहुत ज्यादा पसंद करते हो तो काम भी आ सकता है। और अगली खबर है टेस्ला की तरफ से। टेस्ला की गाड़ियां बहुत ज्यादा हाईटेक होती हैं, एडवांस होती हैं और पता नहीं सुपीरियर वुपीरियर जो भी शब्द आपको मिले कह दो वही होती हैं।
क्योंकि ऑटोमेटिक होती है ना, सिंपल सा फंडा ये। लेकिन इसकी गाड़ियों में भी कमियां मिलती हैं। पिछले दिनों भी मैंने एक tech news बनाई थी, मुझे एग्जैक्टली तो याद नहीं है टाइम कितना हो गया, उसमें कुछ कमी मिली थी टेस्ला की गाड़ियों में और उसके चलते इन्होंने लगभग छह सात आठ लाख गाड़ियां वापस बुलाई थी। तो अब के समय में फिर से इनकी जो सीट बेल्ट होती है गाड़ियों की, उसके अंदर एक कमी मिली है, जिसके चलते आठ लाख सत्रह हजार टेस्ला की गाड़ियों को वापस बुलाया गया है टेस्ला के शोरूम या फिर जहां पे भी ये ठीक वीक कराते हैं, और यहां से इन गाड़ियों को ठीक करके मैं भी वापस भेज सकते हैं ये लोग, क्योंकि अपने पास तो नहीं रखेंगे, उनका क्या ही करेंगे इन सारी गाड़ियों का। तो ऐसी कुछ कमी टेस्ला की गाड़ियों में फिलहाल में मिली है, और ये एक दो में नहीं, आठ लाख सत्रह हजार गाड़ियों में। अगली खबर आ रही है ट्विटर की तरफ से। अब इसके अंदर दो फीचर और ऐड होने वाले हैं। फीचर क्या होने वाले? सबसे पहले तो आपके सामने बहुत सारी ट्वीट आती है जब भी ट्विटर ओपन करते हो। कुछ ट्वीट तो होती है बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव, बहुत ज्यादा काम की, या फिर जिनके अंदर एक अच्छी न्यूज होती है, हमको पढ़ने में मजा आता है। कुछ होती है अलूल जलूल, जैसे कंगना रनौत की। तो ऐसे ट्वीट्स को हमारा मन करता है कि इनको डाउन वोट करें, लेकिन कोई ऑप्शन ही देखने को नहीं मिलता। रेडिट जिंदाबाद था, लेकिन अब ट्विटर भी होने वाला है। ट्विटर के अंदर आपको एक ऐसा ऑप्शन देखने मिलेगा जिससे आप सामने वाले की ट्वीट को नीचा दिखा सकते हो कि भाई तूने गलत किया, या तो चुपचाप इसको डिलीट कर दे या फिर अपना अकाउंट डिलीट करेंगे, मतलब तेरे लिए कोई जगह नहीं है, ऐसी चीजें गंद मत फैलाओ वहां पे। तो रोक सकते हो आप लोग इन चीज को। और अगला इंप्रूवमेंट जो ट्विटर में होने वाला वो ये है कि अभी जो आपके ट्वीट की लिमिट है वो 280 कैरेक्टर्स की है। आप यहां पे बहुत ज्यादा एकदम महाभारत नहीं लिख सकते, 280 लिख सकते हो। और अब ये बढ़ गया है, उसके बाद 280 है, पहले 140 ही हुआ करता था। और अब ट्विटर ने डिसाइड किया कि हम इसको और बढ़ाने वाले हैं, वहां पे पूरे के पूरे फर्रे आप लोग लिख पाओगे। तो हाँ, देखते हैं कितना होने वाला। पहले 140 का 280 हो गया, हो सकता है आपकी बार फिर इसका डबल कर दे, बट स्टिल अभी खबर आई है, जब ये चीज आ जाएगी तब की तब देखेंगे। तो यही कुछ खबर थी ट्विटर की तरफ से। और अब बात कर लेते हैं कुछ मोबाइल से रिलेटेड खबरों के बारे में, क्या कुछ लॉन्च हो रहा है, क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ देखने मिलेगा उस बारे में। तो देखो, सबसे पहले बात करते हैं जिन लोगों का बजट थोड़ा सा कम होता है, कुछ एंट्री लेवल के स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, तो इसमें एक बहुत पॉपुलर नाम हुआ करता था रेडमी की ए सीरीज के स्मार्टफोन, जो कि काफी समय से हमें देखने को नहीं मिल रहे थे, लेकिन फाइनली अब redmi 10a, टेक्निकली होना रेडमी 11A चाहिए था, बट 10a अमेरिका के जो एफसीसी होता है उस पर लिस्ट हो गया। इससे पता चलता है इसका ग्लोबल लॉन्च बहुत जल्दी हो सकता है। फोन के अंदर क्या कुछ देखने को मिलेगा, काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं, जहां पे आपको दो जीबी रैम, तीन जीबी रैम, चार जीबी रैम, इंटरनल स्टोरेज बत्तीस जीबी, चौसठ जीबी और एक सौ अट्ठाईस जीबी भी आपको देखने मिल सकती है। तो अलग अलग वेरिएंट होंगे, कॉम्बिनेशन पता नहीं तीन या चार फोन का जो भी वो लोग बनाए। इसके अलावा आपको मीडिया टेक जी ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर देखने को मिल सकता है इस फोन के अंदर, जो कि बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, बट जितनी इस फोन की कीमत रहेगी, मतलब जितने इसके पुराने वेरिएंट्स की पांच हजार छह हजार रहती थी, उस हिसाब से काफी अच्छा फोन रह सकता है। स्क्रीन साइज छोटा ही रहेगा, चार साढ़े चार इंच का हो सकता है। और बाकी तो आपको ये एक फोर जी फोन ही देखने को मिलेगा, फाइव जी की तो कोई उम्मीद है नहीं। और बाकी जब ज्यादा डिटेल्स हम लोगों के सामने आएंगी तब डिस्कस करेंगे, फिलहाल ऐसा कुछ लिस्ट मिला है। और एक नया फोन जो वीवो की तरफ से आने वाला है जिसका नाम होगा वीवो टी वन, इनकी एक नई सीरीज होने वाली है टी सीरीज, वो वाला टी सीरीज नहीं जिसके बारे में बात की थी, टी सीरीज के फोन आने वाले हैं। तो ये फोन एक ऑनलाइन फोन होगा, मतलब जो वीवो अपने मार्केट पे अभी फोकस करता है वो ऑफलाइन को करता है, लेकिन यहाँ पे ऑनलाइन मार्केट के लिए एक फोन बना रहे हैं जो कि धमाल होने वाला है। कीमत का अंदाजा लगाया जा रहा है पच्चीस हजार, पच्चीस हजार में आपको क्या कुछ देखने मिल सकता है। फोन के अंदर आपको वन हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में 6.67 इंच की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलेगी। और क्या ही चाहिए एक फोन से। 44 वॉट की चार्जिंग होगी। बैटरी का अभी कुछ डिस्क्लोज मुझे तो नहीं मिला है कहीं पे भी, जो भी होता है मेरे ख्याल से 5000 की होगी जितना मैं अंदाजा लगा रहा हूं, काफी अच्छा रहने वाला है। फोन के अंदर आपको चौसठ मेगापिक्सल का बैक कैमरा देखने को मिलेगा। इसके अलावा और छोटे मोटे चीनी मिनी कैमरा देखने को लगा देंगे, हो सकता है तीन या चार कैमरा आपको देखने मिल जाए, वैसे यूजलेस ही होते हैं, मैं उनमें कभी नहीं फंसता। इसके अलावा आपको फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलने वाला। फोन के अंदर 12 जीबी की रैम देखने मिलेगी। इंटरनल स्टोरेज का कॉम्बिनेशन हो सकता है एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी भी आपको देखने को मिल जाए फोन के अंदर। बाकी तो लॉन्च में पता पड़ेगा ना, अभी तो बस रूमर्स मैं आप लोगों को बता रहा हूं। इसके अलावा फोन के अंदर बारह जीबी की रैम भी आपको देखने को मिलेगी। तो भाई फोन के अंदर और क्या चाहिए आपको जो एक फोन को अच्छा बनाए। फनटच ओएस 12 होगा जो कि एंड्रॉइड 11 के साथ में चलेगा। तो ये फोन 9 फरवरी को लॉन्च होने वाला है और देखते हैं बाकी क्या कुछ चीजें फोन में हमें देखने मिलेंगी। और Xiaomi ने अपनी Redmi Note 11 Pro series के अंदर दो नए स्मार्टफोन्स को लॉन्च किया था, जो कि पिछले हफ्ते की बात है। काफी अच्छे फोन थे, मैंने देखे थे। कीमत अगर जितनी ग्लोबली गई थी उनकी, उससे थोड़ी सी कम होकर के आएगी इंडिया में, जो कि ऑब्वियसली होना ही है। हर बार तो यही होता है ना, कीमत कम रहती है इंडिया में आते समय। तो वो फोन काफी अच्छे थे। अब जो नए फोन हैं दो, वो आपको और देखने को मिलने वाले हैं। तो ये फोन होने वाले हैं Redmi Note 11s और Note 11। फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले Redmi Note 11s को उठा लेते हैं। इस फोन के अंदर आपको आठ जीबी तक की रैम देखने को मिल सकती है, एक सौ अट्ठाईस जीबी तक की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल सकती है। प्रोसेसर की बात करें तो इसके अंदर आपको MediaTek का Helio G96 प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है, जो कि सक्सेसर है G95 का। फोन के अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी। इसके अलावा फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलेगी, जो कि अभी डिस्क्लोज नहीं की गई है। मेन हाईलाइटेड फीचर जो इस फोन का अभी बताया गया है वो है इसका 108 मेगापिक्सल का कैमरा, जो कि ऑब्वियसली बैक में लगा होगा। इसके अलावा 16 मेगापिक्सल की आपको सेल्फी देखने को मिलेगी और बैक में कुछ छोटे मोटे चीनी वीनी कैमरा भी होंगे, जो आपको मेरे ख्याल से उतना ज्यादा लुभावने नहीं लगेंगे, कुछ लोगों को लग सकते हैं। फोन में आपको तीन या फिर चार वेरिएंट देखने को मिल सकते हैं, जिनका क्या अंदाजा लगाया जा रहा है पंद्रह हजार से लेकर के अठारह हजार के बीच में रहने वाले हैं। और अब फटाफट से बढ़ते हैं इसके नोट 11 की तरफ। और अब बात कर लेते हैं Redmi Note 11 की। तो इस फोन के अंदर सबसे पहले बैटरी की बता दूं तो इसके अंदर पांच हजार mAh की आपको बैटरी देखने मिलने वाली है। तैंतीस वॉट का चार्जर होगा और ये पहले वाले फोन के अंदर भी होगा। अभी मैं थोड़ी सी रिसर्च कर रहा था तो मुझे उस वाले का भी मिल गया, इसलिए आप लोगों को बता देता हूं। इसके साथ में आपको फोन के अंदर सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंचेस की एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलने वाली है, जो कि मेरे ख्याल से कमाल होगी क्योंकि एमोलेड है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी होगा क्योंकि एमोलेड है, तो हाँ पॉसिबिलिटीज हाई है। वैसे साइड माउंटेड भी हो सकता है बाई चांस। इसके अंदर आपको छह जीबी की रैम देखने मिलेगी, एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल देखने को मिलेगी। अब आते हैं मेन चीज में, जो कि है प्रोसेसर। 600 सीरीज का 680 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि लेटेस्ट है, इवन पावरफुल भी है, तो काफी अच्छा प्रोसेसर हो सकता है ये भी। कैमरा के बारे में बताऊं तो इसमें आपको मेन कैमरा जो होगा वो 50 मेगापिक्सल का देखने को मिल सकता है, जो कि मे बी सैमसंग का सेंसर हो सकता है। और इसके अलावा आपको 8 मेगापिक्सल की सेल्फी इस फोन के अंदर देखने को मिल सकती है। और इस फोन के अंदर आपको दो वेरिएंट देखने को मिल सकते हैं, जिनकी कीमत चौदह हजार और पंद्रह हजार हो सकती है। और ये फोन भी 9 फरवरी को ही लॉन्च हो रहे हैं, तो 9 फरवरी में काफी कुछ आने वाला है। और जब इतनी बातें कर लिए तो Realme भी अपने फोन लेकर के आने वाला है। काफी समय से हाइप है और इस बार Realme के फोन हो सकता है बहुत तबाही फोन आने वाले हैं। मुझे खुद को लग रहा है और भी लोगों को लग रहा है, तो मैं बता देता हूं क्यों ऐसा लग रहा है। स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो इनके दो फोन आ सकते हैं, जिनका नाम होने वाला है realme 9 प्रो और इसके अलावा realme 9 Pro Plus, इसके अलावा हो सकता है और भी लेकर के आ जाए, अभी इन्हीं दो का रूमर चल रहा है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं realme 9 Pro Plus की, जो कि तगड़ा वाला होने वाला है। तो इस फोन के अंदर सबसे पहले जो आपको हाईलाइटेड चीज देखने को मिलेगी वो होगा इसका कैमरा। इस फोन के अंदर आपको फ्लैगशिप कैमरा देखने मिलने वाला है, जो कि सोनी का सेंसर होगा, सोनी I M X seven six six, पचास मेगापिक्सल का कैमरा होगा। और देखते हैं कितनी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन रियलमी वाले देते हैं, अगर दे दिया ना तो समझ रहे हो आप लोग। कैमरा के साथ में आपको OIS का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। नॉर्मल फोन्स के अंदर आपको EIS देखने को मिलता है, लेकिन OIS होता है हार्डवेयर लेवल पे, तो हार्डवेयर लेवल की जो आपको इमेज स्टेबलाइजेशन है वो भी देखने को इस फोन के अंदर मिलने वाली है। डायमेंसिटी 920 प्रोसेसर इस फोन के अंदर आपको देखने को मिलेगा, जो कि अपने आप में काफी ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर है। फोन के अंदर आपको एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलेगी, जो कि 120 हर्ट्ज स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में आने का दावा कर रहे हैं ये लोग, मतलब कहां कहीं कहीं तो आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा फोन के अंदर पांच हजार mAh की बैटरी और 60 वॉट का फास्ट चार्जिंग भी आपको देखने को मिल सकता है। और भाई बहुत सारे फीचर इस फोन के अंदर जो आने वाले हैं, ये तो कुछ जैसे जैसे रूमर्स आते रहते हैं वैसे आप लोगों के साथ में शेयर करते रहते हैं, बाकी तो जब ये फोन आएगा तभी पता चलेगा। बट फिलहाल बात कर लेते हैं realme 9 Pro के अंदर जो फीचर्स होने वाले हैं उनके बारे में। तो realme 9 Pro के अंदर जो स्क्रीन आपको देखने मिलेगी वो भी एक एमोलेड स्क्रीन होगी। इसके अंदर भी आपको 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। इस फोन के अंदर भी अगेन आपको 5000 mAh की बैटरी देखने मिलेगी, बट जो चार्जिंग होगी वो 60 ना होकर के 33 वॉट होने वाली है। फोन के अंदर आपको जो कैमरा देखने को मिलेगा वो 50 मेगापिक्सल का होगा फ्रंट में। फोन के अंदर जो कैमरा होगा वो आपको देखने मिलने वाला है 50 मेगापिक्सल का, और आजकल ये 50 मेगापिक्सल वाला क्रेज बहुत ज्यादा चल रहा है। वैसे ये बैक कैमरा होगा, इसके साथ में आपको छोटे मोटे और भी एक दो कैमरा देखने को मिल सकते हैं। फ्रंट कैमरा की अभी कोई डिटेल्स फोन की सामने नहीं आई है, तो जब आ जाएगी तब आप लोगों को बता देंगे। और इस फोन के अंदर आपको प्रोसेसर कौन सा मिलने वाला है, अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि स्नैपड्रैगन 680 लेटेस्ट है, बट इसके अंदर 695 आने वाला है। तो आप लोग सोचोगे कि मैंने गलत बता दिया, तो नहीं, ये फोन के साथ में, मतलब इस प्रोसेसर के साथ में ये फोन पहला हो सकता है जो इस प्रोसेसर को लेकर के आएगा, बट अभी तक तो स्टिल वही लेटेस्ट चल रहा है ना। जब कोई चीज देखने मिले तब ही मानो, मतलब वही तेरावनी वाला सुना है ना, जाट को मारा तब समझो तेरावनी हो जाए, ये बताता रहता गौरव बरान बैठा हुआ, तो हाँ ऐसा ही है। और दोनों ही फोन्स के अंदर आपको एनएफसी का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। वैसे एनएफसी का इंडिया में कोई भी ज्यादा यूज नहीं करता है, मतलब कोई काम नहीं होता एनएफसी का किसी भी फोन के अंदर इंडिया में, बट हो सकता है इन फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाए। और यार एनएफसी काफी कूल चीज लगती है मुझे, तो मेरे ख्याल से होना चाहिए इंडिया में भी इसका इस्तेमाल। और ये फोन जो लॉन्च होने वाले हैं ये होंगे 16 फरवरी को। अब देखो इसके अलावा और भी बहुत सारी दुनिया जगत की खबरें हैं मेरे पास में जो मैं बता सकता हूं, बट आप लोग ना झेल पाओगे। तो भाई साहब इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मन में कोई भी सवाल सुझाव कैसे भी उछल रहा है, जोर मार रहा है, तो कमेंट सेक्शन है, वहां जाकर के अपने विचारों को प्रकट कर दो, मैं पढ़ लूंगा, हार्ट दे दूंगा, रिप्लाई दे दूंगा। और इसके अलावा मुझे फॉलो कर सकते हो सोशल मीडिया पे, आई मीन इंस्टाग्राम पे, आजकल तो वही ट्रेंड में है ना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।